Hello, what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see React Redux complete tutorial in one video in Hindi। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइस आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगा मेरे ऑसम चैनल थापा टेक्निकल पे। एंड आज हम फाइनली Redux complete देखेंगे सिर्फ एक वीडियो में, ठीक है। And at the end of this video guys, ये जो हमारा एप्लीकेशन है ये आप आप खुद से क्रिएट कर सको कि जहां पे हम देखेंगे increment and then decrement counter. तो यहाँ पे हो क्या रहा है देखो गाइस, जब भी इस प्लस बटन पे मैं क्लिक करूंगा आप देख सकते हो मैं इसको पाँच से इंक्रीमेंट करवा रहा हूँ, पंद्रह बीस पच्चीस आएगा। एंड then जब मैं इस पर माइनस करता हूँ, बेसिकली जब मुझे इसको डिक्रीमेंट करना है तब मैं उसको एक से डिक्रीमेंट करवा रहा हूँ। तो अब आप बोलोगे यार ये तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, मतलब रिएक्ट हुक्स में मैंने ऑलरेडी आपको यूज स्टेट हुक्स की मदद से आपको दिखाया। Then जब हम context A P I you know then use reducer hooks, already मैंने हुक्स के ऊपर कंप्लीट सीरीज अपलोड कर चुका, तो अभी तक अगर आपने चेकआउट नहीं किया तो जरूर चेकआउट कीजिएगा। तो मैंने रिएक्ट हुक्स की मदद से भी आपको ये जो स्टेट मैनेजमेंट है ये बना के दिखाया था, बेसिकली इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट काउंटर आपको दिखाया था कि आप कैसे कर सकते हो। लेकिन आज हम समझेंगे what is Redux and Redux की मदद से आप इसको कैसे क्रिएट कर सकते हो वो मैं आपको बताने वाला हूँ। एंड एट the end अगर आप इस वीडियो को एंड तक देखते हो, मैं आपको लिख के देता हूँ, मैं आपको गारंटी देता हूँ गाइस, आप बोलोगे ओ एम जी इतना ज़्यादा सिंपल था Redux, ठीक है। क्योंकि गाइस हम बहुत कुछ देखने वाले, बहुत कुछ नहीं बेसिकली सब कुछ देखेंगे Redux में जो एकदम इंपॉर्टेंट है। तो गाइस अब हम बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले बताना चाहूंगा अभी तक अगर आपने मेरे चैनल थापा टेक्निकल को सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। एंड गाइस ये भी बताना चाहूंगा कि अभी तक अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम विनोद थापा फिफ्टी फाइव पे फॉलो नहीं किया तो गाइस प्लीज फॉलो कर लीजिएगा, ज्यादा नहीं टेन के, ताकि अपने ऑसम वीडियोस के लिंक्स मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे भी शेयर कर सकूँ, ठीक है। सो गाइस अब हम बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले गाइस मैं आप लोगों को समझाना चाहूंगा what exactly React Redux is, ठीक है। बेसिकली सिर्फ Redux बोलेंगे तो भी चल जाएगा। तो welcome to Redux tutorial. P P T बहुत ऑसम है गाइस, मैंने बहुत मेहनत करके पीपीटी बनाई है ताकि आप लोगों को एक एक पार्ट एक एक पोर्शन समझा सकूँ, ठीक है। तो सबसे पहले Redux को सीखने से पहले ये हमें जानना बहुत ज़्यादा जरूरी, वाई Redux, किस लिए Redux, ठीक है। तो गाइस एक सिंपल क्वेश्चन है, देखो Redux काम आता है आपके स्टेट मैनेजमेंट के लिए, सीधा मैंने आपको बता दिया, ये काम आता है आपके स्टेट को मैनेज करने के लिए, ठीक है। And we all know what is state. Now देखो एक नॉर्मल अगर हम रिएक्ट यूज करते हैं एंड हमें अगर कोई डेटा को पास करना रहा, ठीक है, तो हम कैसे करते हैं देखो, बट इसमें एक कैच है। कैच वो है कि हमारा जो डेटा है वो एकदम बॉटम वाला जो कंपोनेंट है उसके पास है, ठीक है। डेटा मेरा किधर है, एकदम बॉटम वाला कंपोनेंट। देखो हमारा app dot J S we all know, उसके बाद ये पहला कंपोनेंट है, दूसरा, तीसरा, चौथा भरे पड़े, आप देख सकते हो एक के अंदर एक है। तो ये वाला जो लास्ट कंपोनेंट है, ठीक है, इसके पास मेरा ये डेटा है। सो गाइस अब मुझे आप बताओ कि ये जो कंपोनेंट है, ठीक है, इसके पास जो डेटा है, अगर वो डेटा कल के दिन मुझे इसको एंड then इसको पास करना रहा तो मैं कैसे करूंगा? हम नहीं कर सकते, पता है क्यों? क्योंकि देखो guys, the data in React always flows from parent to child component which makes it unidirectional. तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि डेटा कैसे फ्लो होता है you know in React, तो आप बोल सकते हैं यूनिडायरेक्शनल, मतलब पेरेंट्स से you know हम चाइल्ड तक डेटा भेज सकते हैं, लेकिन हम कभी चाइल्ड से वापस ऊपर की ओर हम डेटा को पास नहीं कर सकते। सो ये एक प्रॉब्लम है। तो इसको रिएक्ट वालों ने कैसे सॉल्व किया, देखो रिएक्ट वालों ने इसको कैसे सॉल्व किया मैं आपको बताता हूँ। उन्होंने यूज किया with the help of prop drilling. मैंने ऑलरेडी प्रॉप ड्रिलिंग के ऊपर वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, तो अभी तक अगर चेकआउट नहीं किया तो जरूर चेकआउट कीजिएगा। तो एक्चुअल में क्या होता है प्रॉप ड्रिलिंग में, देखिए जो डेटा हमने पहले इसको पास किया था, अब वो डेटा डायरेक्टली हमारा जो मेन रूट है, जो मेन कंपोनेंट है that is app dot J S, वहां पे हम उसको स्टोर कर देंगे। एंड अब कल के दिन अगर इसको सिर्फ और सिर्फ इस पर्टिकुलर वाला जो कंपोनेंट है, सिर्फ अगर इसको डेटा चाहिए होगा तो हम क्या करेंगे, ऐप से पहले इसको डेटा पास कर देंगे एंड then इसको जब डेटा मिलेगा तो इसके थ्रू मैं इसको पास कर दूंगा एंड इसके थ्रू गाइस मैं यहाँ पे डेटा गेट कर सकूंगा। तो देखिए डेटा तो इसको यहाँ पे मिल गया, लेकिन प्रॉब्लम क्या हुआ कि एक कंपोनेंट को डेटा पास करने के लिए मुझे कितने सारे कंपोनेंट को फालतू में डेटा पास करवाना पड़ा। तो ये जो प्रॉब्लम है इसको हम बोलते हैं प्रॉप ड्रिलिंग, क्योंकि हम प्रॉप्स पास करते जा रहे हैं, प्रॉप ड्रिलिंग ये प्रॉब्लम है। तो अब इसको कैसे सॉल्व किया, देखो ये सॉल्व हुआ आपके रिएक्ट हुक्स में, ठीक है, जहां पे क्या किया कि डेटा हमारा ऐप के पास ही रहेगा, लेकिन कल के दिन अगर ऐप के अंडर we have a user, ठीक है, एंड then user के अंदर suppose we have our user info, तो अगर यूजर इन्फो को डेटा चाहिए तो इससे पहले क्या हो रहा था, पहले ऐप इसको पास कर रहा था एंड then user के थ्रू हम इसको गेट कर रहे थे। लेकिन अब with the help of context A P I and then use context, ठीक है, उसमें क्या होता है, we have a provider and then we have a consumer. So provider के अंदर हम इसको रैप कर देते थे एंड कंज्यूमर के पास एक पावर है, चाहे ऐप के अंदर कितने भी कंपोनेंट क्यों ना हो, तो उनमें से जिन जिन कंपोनेंट को भी ये डेटा चाहिए तो वो एज अ कंज्यूमर का रोल प्ले करेंगे एंड वो उस डेटा को गेट कर सकते थे, ठीक है। तो ये भी कोई प्रॉब्लम नहीं गई, ये मुझे अच्छा ही लगा सच बोलूँ तो। मैंने जब रिएक्ट हुक्स में मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर वीडियो अपलोड किया, मुझे ये सही लगा, लेकिन कंज्यूमर थोड़ा सा लेंदी था तो उसके लिए हम यूज करते हैं यूज कॉन्टेक्स्ट। तो instead of consumer nowadays we use the use context and बहुत easily provider and then use context की मदद से हम डेटा को गेट कर सकते थे। एंड now guys ये टोटली अब आपके ऊपर है कि आप रिएक्ट हुक्स यूज करोगे या रिडक्स यूज करोगे, क्योंकि रिडक्स भी यही करने वाला है। अभी थोड़ी देर में मैं आपको बताता हूँ, लेकिन इसको दिखाने से पहले मैं आप लोगों को एक चीज दिखाना चाहूंगा। आप देख सकते हो context A P I and then prop drilling, यहाँ पे मैंने ऑलरेडी वीडियो में भी दिखाया था। तो यहाँ पे मैंने दिखाया प्रॉप ड्रिलिंग क्या होता है, उसको हम ओवरकम कैसे कर सकते हैं with the help of context A P I, use context hooks in React in twenty twenty one. तो गाइस मैं चाहूंगा कि ये रिडक्स वाले वीडियो को देखने के बाद इस वीडियो को भी आप जरूर चेकआउट कीजिएगा एंड साथ ही साथ यूज रिड्यूसर हुक वाले वीडियो को भी जरूर चेकआउट कीजिएगा। तब आप बहुत क्लियरली पता लगा पाओगे कि हाँ भाई मैं रिएक्ट हुक्स यूज करूँ या रिडक्स का यूज करूँ स्टेट मैनेजमेंट के लिए, ठीक है। तो बस इतना ही है। तो गाइस अब हम ये देखते हैं कि रिडक्स क्या बोलता है, ठीक है। अभी तक हमने जो भी देखा डेटा हमारे ऐप के पास ही था एंड प्रोवाइडर की मदद से हम उसको पास करवा रहे थे, लेकिन रिडक्स ये बोलता है, तो गाइस आप बहुत क्लियरली देख सकते हो यहाँ पे जो वो डेटा है उसको हम एक सेपरेट स्टोर में ऐड करके रख देंगे एंड इस स्टोर की मदद से you know जो भी कंपोनेंट हो उनको जब भी डेटा लगेगा वो इस स्टोर को कॉल करेंगे एंड वहां से वो डेटा गेट कर सकेंगे।
तो अब इसको डेटा चाहिए तो गाइस आप देख सकते हो यहाँ पे लिंक की, इसको कॉल करेगा स्टोर को डेटा मिल जाएगा। इसको इस वाले कंपोनेंट को डेटा चाहिए तो डायरेक्टली स्टोर को कॉल करेगा, डेटा मिल जाएगा। इस वाले को गाइस डेटा चाहिए तो ये डायरेक्टली स्टोर को कॉल करेगा, इसको यहाँ से डेटा मिल जाएगा। तो रिडक्स में we have a one centralized you know separate store होता है जिसमें हम अपना कंप्लीट हमारा एप्लीकेशन का स्टेट स्टोर करके रखते हैं। एंड जिस भी कंपोनेंट को चाहिए होगा डेटा तो वो स्टोर को कॉल करेगा एंड उसको कॉल करने का एक डिफरेंट तरीका है जो अभी मैं आपको बताऊंगा रिडक्स में। तो गाइस रिडक्स का मेन फंडा यही है, ठीक है, एक सेंट्रलाइज अलग सा ही एक स्टोर जहां पे हमारे एप्लीकेशन के सारे स्टेट इसी के अंदर होंगे, ठीक है। एंड जब भी किसी भी कंपोनेंट को वो डेटा चाहिए रहेगा वो सिंपली इसको कॉल करेगा, वहां से डेटा गेट कर लेगा, ठीक है। अब वो डेटा को कॉल करना, स्टोर को क्रिएट करना, किस तरीके से डेटा स्टोर हो रहा है, कॉल किस तरीके से हो रहा है, स्टेट को अपडेट कैसे हो रहा है, वो तो अभी हम थोड़ी देर में देखेंगे, लेकिन आपको आइडिया पता चल गया होगा कि क्या प्रॉब्लम था एंड रिडक्स ने उसको किस तरीके से सॉल्व किया है। सिंपल, ठीक है। एंड ये जो ट्रिक है इससे अब आप अपना जो स्टेट मैनेजमेंट है वो बहुत इफेक्टिव तरीके से कर सकते हो। Alright guys, I hope guys अब आपको पता चल गया होगा कि रिडक्स आपको कब यूज करना है, ठीक है। एंड वो जो प्रॉब्लम थोड़ी देर पहले मैंने आपको दिखाया था रिडक्स ने कैसे सॉल्व किया आपको पता चल गया होगा, ठीक है। तो नाउ अब हमें ये देखना what is Redux. तो आप देख सकते हो गाइस जो रिडक्स है, Redux is a pattern and a library for managing and updating application state. मैंने थोड़ी देर पहले आपको बता दिया एप्लीकेशन स्टेट को मैनेज करने के लिए यूजिंग इवेंट्स कॉल्ड एक्शन, अभी आपको पता चल जाएगा। It serve as a centralized store. थोड़ी देर पहले गाइस मैंने आपको दिखाया था एक सेंट्रलाइज्ड स्टोर होता है for state that needs to be used across your entire application with rules ensuring that the state can only be updated in a predictable fashion. Redux आपका मेन काम करता है स्टेट को मैनेज करने के लिए एंड उस स्टेट को मैनेज करने के लिए we have one centralized store जिसके अंदर आपके एप्लीकेशन का सारा स्टेट उसी में ही स्टोर रहता है, उसी में ही ऐड रहता है। एंड जब भी आपके एप्लीकेशन के अंदर किसी भी कंपोनेंट को या, या किसी भी फाइल को अगर डेटा चाहिए रहेगा तो वो वहाँ से डेटा गेट कर सकता है, वहाँ के डेटा को अपडेट कर सकता है बेसिकली स्टेट को। एंड वो जब भी अपडेट करेगा वो होगा in a predictable fashion. Predictable मतलब हमें बहुत क्लियर कट पता ये रहेगा कि किस कंपोनेंट ने किस तरीके से कॉल किया एंड उसका जो प्रीवियस डेटा था एंड then जो अपडेटेड डेटा है वो सब कुछ किस तरीके से हुआ। तो गाइस ये अब हमें फायदा करेगा जब हम बाद में टेस्टिंग करेंगे, क्योंकि हमें सब कुछ मालूम है, क्योंकि गाइस हमें सब कुछ आइडिया है कि किस कंपोनेंट ने उसको कॉल किया था एंड वो किस तरीके से उसको अपडेट करवा रहा था। तो ये होता है आपका रिडक्स स्टेट मैनेजमेंट के लिए, ठीक है। ऑलराइट गाइस, अब हम देखते हैं कि रिडक्स में कुछ मेन टॉपिक्स है जो आपको समझना बहुत जरूरी है। तो सबसे पहले we have a action जो बोलता है what to do, क्या करना है, एक्शन what to do, ठीक है। एंड अगर मैं आपको बताऊं हमारा जो केस है, हमारे इस केस में हमें क्या करना है, दो ही एक्शन है, एक तो इंक्रीमेंट करना है, दूसरा डिक्रीमेंट करना है, तो वो एक्शन हमें बताएगा, ठीक है। उसके बाद we have a reducer. अगर आपने javascript में रिड्यूसर समझा है, अगेन अगर आपने रिएक्ट हुक्स में यूज रिड्यूसर हुक समझा तो आपको मालूम है already reducer contains state and then action, जो ये बोलता है कि किस तरीके से करना है। जब मैं प्लस पे क्लिक कर रहा हूं तो वो पांच नंबर को इंक्रीमेंट कैसे कर रहा है उसका सारा फंक्शनैलिटी रिड्यूसर के अंदर आएगा।
ठीक है। And then we have a store, जो मैंने आपको बताया, we have one centralize store, उसके अंदर हमारे सारे डेटा स्टोर रहेंगे। ऑब्जेक्ट बेसिकली एक ऑब्जेक्ट ही है ये भी, which holds the state of the application, ठीक है, सिंपल। एंड लास्ट इस स्टोर के अंदर we have a functions, like we have a create store, store को कैसे क्रिएट करें, एक्शन को हम कैसे ट्रिगर करें कि मुझे इंक्रीमेंट करवाना है कि डिक्रीमेंट करवाना है, उसके लिए हम डिस्पैच यूज करते हैं। And then get state to get the current state, ठीक है, स्टेट क्या है उसकी वैल्यू को गेट करने के लिए we have a get state. Alright guys, now simple मैंने आपको बता दिया, we have a action, we have a reducer and then we have a state. Redux का बेसिक इतना ही, आपको इतना समझना है। देखो मैंने आपको बता दिया we have action, reducer and then store कहा था, लेकिन आपको यहाँ पे फिलहाल स्टेट समझना है एंड ये सब कुछ आपके स्टोर के अंदर ही हो जाएगा, ठीक है। Let's assume कि गाइस आप जो you know गन्ने का जूस जो निकालता है या जो फ्रूट्स के जूस निकालते हैं, आप उनके लिए एक एप्लीकेशन क्रिएट करना चाहते हो, तो वहां पे अगर हम रिडक्स बेसिक को समझे, that is your action, आपका ये रिड्यूसर एंड then state, तो वहां पे एक्शन क्या है, एक्शन आपका ये हैंडल होगा, ये जो हैंडल बार आपको दिख रहा है ये आपका एक्शन है कि हाँ अगर आपको जूस निकालना है तो आपको इसको रोटेट करवाना पड़ेगा, आपको इसको क्या करना पड़ेगा गाइस, रोटेट करवाना पड़ेगा, है कि नहीं। तो यहाँ पे एक्शन पे आप इसको डिफाइन करोगे। एंड then reducer के अंदर क्या होता है गाइस, how to do, किस तरीके से हमें करना है। अगर आपको फ्रूट का जूस चाहिए, सपोज ये मेरा एप्पल है, तो एप्पल इसके अंदर आप ऐड करो एंड then इसको रोटेट करो, तो वो रिड्यूसर आपका बताएगा कैसे करना है। एंड then finally हमारा जब ये वर्क हो जाएगा तो ऑब्वियसली जूस मिलने वाला हमें, तो वो हमारा अब अपडेटेड स्टेट कहलाएगा। इनिशियल स्टेट एक रॉ एप्पल था, बट अपडेटेड स्टेट में वो एक जूस बन चुका होगा। तो ये आपका एक्शन है कि क्या करना है, what to do, हमें इसको रोटेट करना है। रिड्यूसर how to do, उसको किस तरीके से करना है। एंड then state, आपका करंट स्टेट, आपका अपडेटेड स्टेट, वो सबको मेंटेन रखता है। एंड ये जो आपका रिड्यूसर एंड then state है, ये गाइस आपके स्टोर के अंदर आता है एंड स्टोर उसको मेंटेन रखता है, पहले क्या था अभी क्या है, तो ये प्रेडिक्टेबल है, हमें मालूम चल रहा है कि किस तरीके से काम हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। ऑलराइट गाइस, तो अब हम इसको वन बाय वन समझते हैं। एक्शन को अब हमने बता तो दिया कि इसको डिफाइन करना है, तो what is action. देखो एक्शन एक प्योर ऑब्जेक्ट है, सिंपल, ठीक है। Action are plain JavaScript object that have a type field, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक्शन आपका एक प्लेन javascript का ऑब्जेक्ट है जिसमें एक फील्ड है जिसका नाम होगा type. Action only tell what to do, क्या करना है, लेकिन आपको वो ये नहीं बताएगा कि उसको करना कैसे। सिंपल, ये आपका एक एक्शन है। देखो सिंपल रिटर्न, अगर मुझे ये प्लस बटन पे क्लिक करना है तो मुझे पहले बताना पड़ेगा मेरे इस एप्लीकेशन को कि we have one action that is increment, तो उसको हम कुछ इस तरीके से ऑब्जेक्ट के अंदर टाइप इंक्रीमेंट इस तरीके से बता देते हैं। ये पेलोड आपको पता चल जाएगा जब हम एग्जांपल देखेंगे। अब गाइस मुझे आप बताओ कि हमारा ये जो एप्लीकेशन इसमें टोटल कितने एक्शंस होने चाहिए, क्योंकि गाइस मैंने आपको समझा दिया what is action, तो अब मुझे बताओ कि टोटल कितने एक्शंस है हमारे इस एप्लीकेशन में। ऑलराइट गाइस, I hope आपने समझ लिया होगा। One is increment, another one is decrement. ये जो इक्यावन, बावन ये कोई एक्शन नहीं, ये तो हमारे टोटली प्लस या माइनस पे क्लिक करने के ऊपर डिपेंड है। सो इंक्रीमेंट पहला एक्शन एंड डिक्रीमेंट हमारा दूसरा एक्शन, ठीक है। तो अब नेक्स्ट स्लाइड में यही है कि क्या होता है, ये टोटल कितने एक्शंस है।
तो सिंपली इंक्रीमेंट, जब भी यूजर क्लिक करेगा इंक्रीमेंट बटन पे, and then we have a decrement, जब भी यूजर क्लिक करेगा डिक्रीमेंट बटन पे। So increment button and then decrement button, हमारे टोटल दो एक्शन है। तो देर पहले मैंने इंक्रीमेंट दिखाया था, डिक्रीमेंट हम इस तरीके से डिफाइन कर रहे हैं। What to do, मतलब डिक्रीमेंट पे क्लिक किया तो मैंने टाइप डिफाइन कर दिया, that is decrement. अब सिर्फ इतना लिखने से तो चलेगा नहीं, अब एक्शन को क्रिएट कौन कर रहा है गाइस? एक्शन को क्रिएट करता है आपका एक्शन क्रिएटर, ठीक है, जो कि एक प्योर फंक्शन है which creates an action, simple. Now इस तरीके से हम एक्शन क्रिएट करते हैं। थोड़ी देर पहले मैं आपको जो दिखा रहा था वो कुछ इतना था, सिर्फ return type and then payload. लेकिन ये अब आपका एक एक्शन क्रिएटर है, ये अब आपका एक कंप्लीट एक्शन है, जहां पे कल के दिन अगर मुझे इंक्रीमेंट करना रहा तो मैं I N C number ये फंक्शन को कॉल करूंगा एंड मुझे पता चल जाएगा कि इस फंक्शन को कॉल करने से मैं क्या चाहता हूं, मुझे कौन सा एक्शन परफॉर्म करना है, and that is my increment. तो ये होता है आपका एक्शन क्रिएटर, जो कि रीयूजेबल है, आपका पोर्टेबल है and then easy to test है, ठीक है, क्योंकि सब तो मेंटेनेबल है, you know हमें मालूम है, प्रेडिक्टेबल भी है। सो सेकंड आ जाता है आपका रिड्यूसर। मैंने थोड़ी देर पहले एक्शन की मदद से बता दिया कि इंक्रीमेंट एंड डिक्रीमेंट दो एक्शन हमें परफॉर्म करने हैं, बट किस तरीके से करना है वो अब आपका रिड्यूसर हेल्प करता है वहां पे। तो what is a reducer? देखो, reducer are function that takes current state and then an action as a argument and return a new state. वो मैंने एग्जांपल आपको याद है थोड़ी देर पहले दिखाया था, वो इमेज, वो you know raw Apple को आप डालते हो एंड then आप उसको रोटेट करके अंदर जो भी मैकेनिज्म होगा उसको पीस के जूस निकाल देगा, तो वो जो जूस निकला वो आपका न्यू स्टेट है। करंट स्टेट आपका वो रॉ एप्पल था, ठीक है। तो ये आपका रिड्यूसर होता है एंड कुछ वो इस तरीके से होता है। देखिए, चेंज the number, ये आपका रिड्यूसर है, ये आपका पहला आर्गूमेंट, ये आपका दूसरा आर्गूमेंट। पहला आर्गूमेंट हमेशा आपका इनिशियल स्टेट या करंट स्टेट रहता है, दूसरा आपका action as an argument, and then उसके अंदर हमें उसको परफॉर्म कैसे करना है। किसी ने अगर इंक्रीमेंट पे क्लिक किया तो हमें उसको किस तरीके से परफॉर्म करना होगा कि स्टेट चेंज हो जाए, बेसिकली एक से इंक्रीमेंट हो जाए या जितना भी हम चाहते हैं। बेसिकली मैं पाँच से चाहता हूँ, that's why we have action dot payload, आपको पता चल जाएगा। डिक्रीमेंट कैसे हो रहा है, वो इस तरीके से हो रहा है। एंड then finally अगर कुछ है ही नहीं तो नॉर्मल जो इनिशियल स्टेट है, जो करंट स्टेट है, उसको ही रिटर्न कर दो। एंड don't worry guys, ये सब कुछ अभी हम कोड की मदद से देखने वाले, लेकिन मैंने सोचा एक बार आपको पहले मैं बेसिक आइडिया दे दूँ कैसे हो रहा है, तो बहुत ज़्यादा सिंपल है। स्टोर देखो, now Redux store brings together the state, actions and then reducer that make your app. तो इन्हीं सभी की मदद से आपका एक ऐप बनता है। मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया what is state, action, reducer, image की मदद से वन बाय वन एक्सप्लेन करके अब आपको पता चल चुका होगा। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपको ये नोट करने के लिए that we will only have a single store in a Redux application. And single store मैंने आपको दिखाया था, that is your centralised, याद है आपको? उस सिंगल स्टोर से ही जो भी कंपोनेंट को डेटा चाहिए वो उनको कॉल कर देगा, एक्शन बेसिकली डिस्पैच कॉल करेगा, ठीक है। Now guys ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, that is कि एवरी रिडक्स का जो स्टोर है will have only one single root reducer function, ये आपको पता चल जाएगा। एंड स्टोर कैसे क्रिएट करना है, with the help of Redux हम क्रिएट स्टोर को कॉल करेंगे एंड क्रिएट स्टोर के अंदर वो रूट रिड्यूसर जो है उसको हम पास कर देंगे एंड हमारे स्टोर बन के रेडी हो गया। So this is it guys, इतना ही था रिडक्स। I hope आपको पता चल गया होगा, ठीक है। ये तो बेसिक हमारी जो थ्योरी थी वो पार्ट कंप्लीट होने वाली है। अब हम देखेंगे हमारा प्रैक्टिकल, लेकिन उससे पहले कुछ प्रिंसिपल्स हमारे रिडक्स का, that is single source of truth, ठीक है। इसका मतलब है कि हमारा सिंपल एक ही सिंगल स्टोर रहेगा, you know हमारा एक ही सेंट्रलाइज्ड डेटा, वहीं से ही हमें डेटा को गेट करना है, सब कुछ करना है। And then state is read only, the only way to change the state is to dispatch an action. And what is dispatch आपको पता चल जाएगा कि वो आपके एक्शन को ट्रिगर कर रहा होता है, ठीक है। एंड then जब हम देखते हैं थर्ड वन, तो that is your immutability. It means mutable मतलब जो डेटा चेंज हो रहा है, इम्यूटेबल मतलब डेटा चेंज नहीं हो रहा है। एंड अगर डेटा चेंज नहीं हो रहा है तो वो गाइस एक you know हमारे लिए एडवांटेज हो जाता है, क्योंकि हमें बहुत क्लियर कट पता चलेगा कि हमारे ऐप में कोई कुछ मिसयूज नहीं कर रहा है एंड कोड हम बहुत मेंटेन रख सकते हैं उस तरीके से। वन वे डेटा फ्लो मैंने आप ऑलरेडी आपको बता दिया कि किस तरीके से डेटा फ्लो होता है। And then predictability of outcome, obviously अब you know हमें सब कुछ मालूम चल ही रहा है ना कि कैसे काम हो रहा है, किस तरीके से हो रहा है। That's why ये सब कुछ एक पावर है जो हमें रिडक्स प्रोवाइड करवा रहा है। And then the last one is changes are made with pure reducer function. Already मैंने आपको बता दिया what is a pure functions, ठीक है। मैंने इसके ऊपर डिटेल वीडियो बनाया, प्लीज चेकआउट कीजिएगा। Basically pure function it means it will always return the same output अगर आप सेम आर्गुमेंट पास करते हो तो, ठीक है। तो गाइस इतना ही है आपका Redux and this is it. अब हम बिना किसी देरी के गाइस अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सो गाइस आप देख सकते हो कि मैं अपने वी एस कोड एडिटर पे आ चुका हूँ। अब आपको क्या करना है, सिंपली मैं एक न्यू फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ जिसका नाम होगा रिएक्ट रिडक्स, ठीक है। रिएक्ट रिडक्स इस तरीके से मैं लिख देता हूँ एंड मैंने सिंपली एक फोल्डर क्रिएट कर लिया, ठीक है। मैं guys control and then back tick press करूंगा एंड इसको अब मैं हटा दे रहा हूँ क्योंकि मेरा जो ऑलरेडी रनिंग था उसको मैंने हटा दी। इसके बाहर मुझे चलना है, इसके बाहर मुझे चलना है सी एल एस सिंपल। थोड़ी देर के लिए और जूम कर देता हूँ, ध्यान से देखो। अब मुझे रिएक्ट रिडक्स इसके अंदर एंटर करना है, ठीक है। तो रिएक्ट रिडक्स ऑलराइट परफेक्ट। अब मुझे इसके अंदर पहला अपना ये जो एप्लीकेशन है ये किसके थ्रू बन रहा है, रिएक्ट के थ्रू, राइट। तो मुझे पहले रिएक्ट एप्लीकेशन क्रिएट करना है। तो किस तरीके से guys, N P X create react app, बहुत ज़्यादा सिंपल। एंड आप इसका नाम कुछ भी दे सकते हो, रिडक्स ऐप दे देता हूँ मैं, ठीक है। एंड कंट्रोल। अब गाइस ये थोड़ा सा समय लेगा, तो मैं जब ये कंप्लीट हो जाता है तब मैं आपसे मिलता हूँ। और गाइस आप देख सकते हो शायद तीस सेकंड भी नहीं लगा होगा because मैंने पीसी को अपग्रेड किया हुआ है, you know that's why. तो एटलीस्ट चलो ये मेरा काम हो गया। अभी मुझे क्या करना है, C D and then Redux app पे चलना है। अब मैं simply yarn and then start लिख के गाइस इसको मैं क्या कर सकता हूँ, स्टार्ट कर सकता हूँ, ठीक है। चलो एक बार मैं स्टार्ट भी करके दिखा देता हूँ आपको। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ इस जगह पे, तो एक न्यू फाइल मेरा क्रिएट हो रहा है। I mean create नहीं, अब रिएक्ट का जो मेरा होम पेज जो होता है वो मुझे दिखाई देगा। इतना ऑसम है कि नहीं। चलो इतना तो बहुत ईजीली हो गया। एक काम करता हूँ, अब देखो, तो अब मुझे अपने मेन फोल्डर के अंदर चलना है।
यहाँ पे सोर्स के अंदर मुझे चलना है। सबसे पहले तो ये जो लोगो है, लोगो को मारो गोली, तो इसको मैं कर देता हूँ डिलीट, ठीक है। ऐप डॉट जेएस में ऑब्वियसली लोगो होगा तो उसको वहाँ से मैं कर देता हूँ। एक काम करता हूँ, इसको तो मैं कंप्लीटली ही डिलीट कर देता हूँ। React arrow function component with export, awesome. इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो क्रिएट किया हुआ है, ठीक है, तो आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। This is it. यहाँ से हटा देता हूँ मैं। यहाँ पे एच वन welcome मैं लिख देता हूँ इस तरीके से, welcome to Redux, ठीक है। ऑल राइट, स्पेलिंग रॉन्ग हो गया, it doesn't matter. अगर ये मुझे आउटपुट आ रहा मतलब सब कुछ परफेक्ट है एंड this is it, है ना, कितना ऑसम, welcome to Redux. चलो ठीक है। ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो कि बेसिकली मेरा जो app dot C S S है, ठीक है, उसका कोड मैंने यहाँ पे कॉपी एंड then paste कर लिया है ताकि मुझे थोड़ा ये अच्छा दिखाई दे। बाकी तो इतना कुछ है नहीं फिलहाल, वो अभी दिखेगा भी नहीं क्योंकि मुझे app dot C S S को यहाँ पे इंपोर्ट करना पड़ेगा। सो इम्पोर्ट, ठीक है, डायरेक्टली यहाँ पे अब मैं इस तरीके से कर सकता हूँ, that is app dot test नहीं, app dot C S S, control S save and boom guys, अब आपको कुछ वो इस तरीके से दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो इतना ज़्यादा सिंपल ये मेरा वर्क हो चुका है। अभी मुझे क्या करना है, रिडक्स यूज़ करना है ना, ठीक है, तो मुझे रिडक्स को इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो मैं वापस यहाँ पे चलता हूँ, इसको हटाता हूँ, कंट्रोल सी करके मैंने उसको बेसिकली टर्मिनेट किया। अभी देखो guys, it's super duper easy है। आपको क्या लिखना है, N P M install Redux, क्योंकि हमें रिडक्स यूज़ करना है एंड रिएक्ट के साथ उसको कनेक्ट भी करना है। सो रिएक्ट रिडक्स आपको इस तरीके से करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो अब मैं एंटर हिट करता हूँ, this is it. आपको Redux and then React Redux, ये जो दो डिपेंडेंसी है वो हमें लगती है। अगर आपको नहीं आइडिया क्या था ये, या रिडक्स के ऊपर मैंने जो आपको एक्सप्लेन किया that is more than enough. फिर भी आपको और डिटेल में you know जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट बोलता है तो उसका भी लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, तो जरूर चेकआउट कीजिएगा। और गाइस, तो आप देख सकते हो ये थोड़ा सा समय लेगा, हार्डली वही है एक मिनट के आसपास लेगा। लेकिन तब तक मैं क्या करता हूँ, देखो गाइस, जब तक ये हो रहा है मेरा, ठीक है, मैं आपको बताता हूँ। जब भी आप रिडक्स यूज करोगे, रिडक्स में क्या है आपका एक्शन, ठीक है। तो मैं क्या चलता हूँ सोर्स पे, राइट क्लिक, एक न्यू फोल्डर क्रिएट करता हूँ जिसका नाम होगा एक्शंस। एक्शंस कितने भी हो सकते हैं कि what to do, क्या क्या होने वाला है, ठीक है। अब इसके अंदर चल के मैं क्या करता हूँ, एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ जिसका नाम होगा index dot J S. This is it. मेरा एक्शन यहाँ पे आएगा, लाइक मेरा इंक्रीमेंट एंड then decrement मुझे डिफाइन करना है। सोर्स में वापस चलना है, एक न्यू फोल्डर। अब how to do action जब आप एक बार डिफाइन कर देते हो तो इसको करना कैसे, राइट, तो वो आपका कौन बताता है, आपका रिड्यूसर्स बताता है। This is it. अब इसके अंदर आप मल्टीपल रिड्यूसर्स क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। सो गाइस, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सिंपली अप डाउन <laughs> कुछ ऐसे कुछ नहीं, आप कुछ भी लिख सकते हो। सो I don't know मैं क्यों अप डाउन लिख रहा हूँ, बेसिकली क्योंकि मुझे कम एंड then ज़्यादा करना है ना, you know ऊपर नीचे हमारा जो भी नंबर है। अप डाउन डॉट जेएस लिख देता हूँ एंड मैं यहाँ पे चल के एक और न्यू फाइल क्रिएट करूंगा जिसका नाम होगा index dot J S. This is it. तो एक बार आपका action and then reducer create हो जाता है तो we need our store, ठीक है। तो सोर्स पे मैं चलता हूँ, एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ जिसका नाम होगा, एक सेकेंड, I think perfect, चलो store dot J S. This is it. Action रिड्यूसर एंड then आपका स्टोर। स्टोर आपको मालूम है, स्टोर हमें क्रिएट करना है एंड उसके अंदर हमारे एप्लीकेशन का जो कंप्लीट स्टेट है उसको ऐड कर देना है। एंड वो बेसिकली आपका रिड्यूसर ही होता है, ज़्यादा कुछ नहीं। बेसिकली हमें रूट रिड्यूसर को ऐड करना है, ज़्यादा कुछ नहीं, ठीक है। तो I think ये यहाँ तक हो चुका है, I think ये हो गया है सी एल एस। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पैकेज डॉट जेसन फाइल पे जाके एक बार चेक कर लो कोई सब कुछ परफेक्ट है या नहीं। React Redux React DOM perfect, oh sorry यहाँ पे रिएक्ट है, रिएक्ट रिडक्स है एंड यहाँ पे we have और रिडक्स। एंड गाइस आप एक चीज़ नोटिस करना कि मे भी शायद हो सकता है आप दो साल बाद देखोगे या एक साल बाद देखोगे या कुछ उस समय अगर अपडेट आ गया हो एंड आपका एग्जैक्टली रन नहीं करो, हालांकि वो तो होने से रहा क्योंकि ये ऑलरेडी जो मैं वीडियो बना रहा हूँ अपडेटेड वीडियो है ये, तो फिर भी अगर इन केस कहीं कुछ हो गया तो आप ये जो मेरे जो भी you know versions आपको जो दिखाई दे रहा है इसको जरूर चेकआउट कर लीजिएगा, ठीक है। मतलब जो मेरा वर्जन है वही सेम वर्जन आप कॉपी एंड then paste या इंस्टॉल कर लीजिएगा। सो स्टोर भी अभी मुझे कोई नीड नहीं है, इंडेक्स डॉट जेएस की कोई नीड नहीं है, इसकी कोई नीड नहीं है, इसकी भी कोई नीड नहीं है, फिलहाल ये एज it is रहेगा। तो सबसे पहले मेरा क्या काम रहेगा गाइस, सबसे पहला मेरा काम होगा किसी तरीके से मुझे ये जो यू आई है एटलीस्ट इतना तो मैं क्रिएट कर लूँ। तो वो जो मेरा यू आई है इसमें बहुत ईजिली क्रिएट कर सकता हूँ। उसके लिए मुझे क्या करना है देखो, ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो कि मैंने मेरा जो यू आई वाला पार्ट था मैंने लिख लिया एंड मैंने ये ऑटोमेटिक इसलिए डायरेक्टली कॉपी पेस्ट किया क्योंकि सिंपल एक एच टी एम एल है। मैंने एक कंटेनर लिया, ठीक है, आप देख सकते हो मैंने ऑलराइट यहाँ पे दिखाई देगा। अब इसको एक बार खाली मुझे रिफ्रेश करना है और एक सेकेंड गाइस ये कैसे होगा क्योंकि मैंने इसको रन नहीं किया, ठीक है। तो मैं चलता एक बार देख लेता हूँ क्या है इसके अंदर। चलो परफेक्ट है, खाली यान एंड then start मुझे इस तरीके से इसको लिख देना है, परफेक्ट। Now once ये लिखने मात्र से मेरा ये एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएगा। ऑलराइट गाइस, आप देख सकते हो कि मेरा एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुका है एंड कितना ऑसम मुझे दिखाई दे रहा है। ये H T M L and C S S का कमाल है, इसमें कुछ ऐसा हाई फाई नहीं है, ठीक है। बस आप ये कह लो कि अगर आप रिएक्ट यूज़ कर रहे हो तो आप एच टी एम एल मत बोलो, मे भी उनको बुरा लगे, आप जे एस एक्स बोलिए, क्योंकि हम एच टी एम एल tag के अंदर javascript को भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब ध्यान से देखो गाइस क्या हो रहा है यहाँ पे। सिंपली एक कंटेनर लिया है सबको रैप करने के लिए, एच वन एच फोर ये दोनों के लिए, ठीक है। तो css की मदद से मैंने इसको इस तरीके से ऐड कर दिया। एंड then ये जो तीनों पार्ट आपको दिखाई दे रहा है, माइनस, ये जो इंक्रीमेंट होगा यहाँ पे नंबर एंड then ये प्लस, उसके लिए मैंने एक सेपरेट डीपली क्वांटिटी, मेरा एंकर टैग जिसमें मैं पहले डिक्रीमेंट कर रहा हूँ, एंड ये जो माइनस है because वो मैंने एक माइनस रखा उसके कारण आपको दिखाई दे रहा है। एंड उसके बाद ये जो नंबर है वो क्यों ऐसा दिख रहा है, because मैंने एक इनपुट टैग लिया हुआ है जिसको एक क्लास दे रखी है। बेसिकली यहाँ पे quantity input and C S S की मदद से आप कुछ भी कर ही सकते हो। जो ये वैल्यू जीरो दिखाई दे रहा है because of this, वो आपको वैल्यू जीरो दिख रही है। एंड then ये प्लस दिखाई दे रहा है because again anchor tag मैंने क्लास यूज की है क्वांटिटी अंडरस्कोर प्लस एंड यहाँ पे प्लस है एंड this is it. बस इतना ही था, बाकी कुछ नहीं होगा। देखो मैं प्लस करूँ माइनस करूँ कितना भी क्लिक करता हूँ कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। तो एटलीस्ट मेरा चलो इतना पार्ट कंप्लीट हो गया। अब सबसे पहले हमारा क्या काम होगा, सबसे पहला काम ये है कि मुझे मेरे एप्लीकेशन को बताना कि कितने एक्शंस होने वाले हैं, क्या क्या एक्शंस हमें इस पर्टिकुलर एप्लीकेशन में परफॉर्म करना है, right. That is your increment and then your decrement. And वो कहाँ होता है, वो हमें करना होगा, हमारे एक्शन पे चलना है एक्शन के अंदर we have our index dot J S, ठीक है। अब मुझे यहाँ पे चल के अपने एप्लीकेशन में जितने भी एक्शंस परफॉर्म होने वाले वो मुझे यहाँ पे मेंशन करना है and it's super duper easy. Already मैंने आपको कोड तो दिखाई दिया था, ठीक है। तो मैं यहाँ पे देखो कैसे करता हूँ, कॉन्स्ट इंक्रीमेंट, हाँ, लेकिन अब पहले मुझे एक्शन क्रिएटर की मदद से वो फंक्शन क्रिएट करना है। नम कुछ भी आप लिख सकते हो इस तरीके से, basically fat arrow function, and खाली आपको रिटर्न कर देना है, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड एक चीज़ होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी मैंने आपको बताया था, that is action में we need to have a type field, याद है आपको, याद है, ठीक है। तो इस तरीके से मैं चलता हूँ इंक्रीमेंट, चलो सिंपल, फिलहाल मैं एज it is रखने वाला हूँ। एंड आपको मालूम है अगर आप रिटर्न टैग यूज़ नहीं करते हो, आई I mean mean, खाली अगर आपका एक ही है, you know एक ही लाइन का कोड है, तो आप डायरेक्टली इस तरीके से उसको कर सकते हो एंड देखो आपका ये काम हो जाएगा। टाइप सिंपल, ज़्यादा कुछ है भी नहीं है। एंड मैं यहाँ पे चलता हूँ, सेम इसी को कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। Now instead of increment I will go with, एक सेकेंड, ये कैप्स ऑन है that's why, ठीक है। मैं चलता हूँ डिक्रीमेंट एंड यहाँ पे अगेन इंक्रीमेंट के बदले I will go with decrement. Simple, control S से मेरा पार्ट कंप्लीट हो चुका है। इस मतलब इतना ज़्यादा कुछ था भी नहीं है। एंड एक चीज़ मुझे जरूर करना पड़ेगा एंड that is मुझे इनको एक्सपोर्ट करना पड़ेगा ताकि मैं इनको बाद में यूज़ कर सकूँ, ठीक है। सो एक्सपोर्ट, ठीक है। एंड गाइस I think ये आपको मे भी थोड़ा सा वेट लग रहा होगा, ठीक है। तो मैं क्या कर देता हूँ, इसको एज it is रख देता हूँ जो पहले था ये, that is यहाँ पे मैं रिटर्न लिख देता हूँ ताकि आप लोगों को बिल्कुल भी ऐसा वेट फील ना हो। This is it, simple, ठीक है। यहाँ पे भी सेम वही कर देता हूँ। ऑल राइट, ये एज it is रहेगा, ये एज it is, मेरा काम हो गया। This is it. तो ये डिफरेंट ट्रिक है करने के, you know ECMAScript के बाद आप बहुत कुछ कर सकते हो। तो मैंने एक्शन क्रिएट कर लिया, that is मेरा ये पहला टाइप की जब भी कोई इस फंक्शन को कॉल करेगा हमें क्या करना है, इंक्रीमेंट करना है। जब भी कोई इस फंक्शन को कॉल करेगा मुझे डिक्रीमेंट करना है, मैंने बता दिया। चलो ठीक है, अब मुझे क्या करना है, अब मुझे चलना है मेरे रिड्यूसर के पास। रिड्यूसर में क्या होगा कि जब मैंने बता दिया कि इस तरीके से होने वाला है मेरा पहला काम, तो मुझे जाना पड़ेगा किसके पास, रिड्यूसर के पास, ठीक है। अब मुझे रिड्यूसर में जाके ये जो एक एक्शन है ये कैसे करना है वो एक्सप्लेन करना है, उसका कोड लिखना है, एंड then decrement कैसे हो रहा है उसका मुझे कोड लिखना है। तो मैं चलता हूँ रिड्यूसर अप एंड डाउन, मैं यहीं पे ही दोनों का कोड बहुत ईजिली लिख सकता हूँ। सो रिड्यूसर पे मैं चलता हूँ सिंपली यहाँ पे, ठीक है। देखो यहाँ पे guys it's super duper easy, already मैंने आपको बताया था कॉन्स्ट, ठीक है, चेंज the number, आप कुछ भी लिख सकते हो चेंज, चलो ठीक है। Spelling I mean camel case है तो कैमल केस को ही फॉलो करो। Will be equal to आपका यहाँ पे मैंने बताया था guys it will take two arguments, ठीक है। एंड वो जो दो आर्गूमेंट है वो क्या हमें सबको मालूम है, and that is your state and then आपका एक्शन। तो स्टेट कॉमा आपका एक्शन एंड you know आपका ये जो रिडक्स बोलता है better go with initial state, इस तरीके का एक वेरिएबल क्रिएट कर लीजिए ताकि बाद में प्रॉब्लम ना हो। मैं यहाँ पे चलता हूँ, अब इसको देखो कॉन्स्ट इन, मुझे ये जो इनिशियल स्टेट इसको डिफाइन भी तो करना पड़ेगा। Initial state will be equal to फिलहाल के लिए जीरो। चलो ठीक है, तो this is it. इतना ज़्यादा सिंपल है क्योंकि गाइस वैल्यू चेंज नहीं होना चाहिए, क्योंकि रिड्यूसर आपका प्योर फंक्शन है, वैल्यू चेंज नहीं होना चाहिए जैसे भी हो। एंड अगर इसमें कुछ गड़बड़ी हो जाती है तो गाइस वो हमें ऑब्वियसली एरर दे देगा, तो इतना कोई प्रॉब्लम नहीं है। This is it. So we have a state and then we have our action, ठीक है। एंड अब मुझे क्या करना है, देखो मुझे दो एक्शन को परफॉर्म करने हैं, इंक्रीमेंट एंड डिक्रीमेंट। तो ऑब्वियसली आप you know if else भी यूज कर सकते हो, else we can go with switch, जो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। एक्शन डॉट टाइप, हमारा ये जो एक्शन है इसके पास हमारा एक सिंपल एक मेथड है that is dot type. उसकी मदद से हमें पता लगा सकते हैं कि क्या टाइप है, मतलब यूजर ने प्लस पे क्लिक किया या माइनस पे, उसका टाइप क्या वो मैं गेट कर सकता हूँ। अगर इनकेस यूजर ने क्लिक किया इस पे प्लस पे, ठीक है, तो आप बिल्कुल टेंशन मत लो, ये जो प्लस है, ठीक है, यहाँ पे अभी मैं यहाँ पे वो ऑन क्लिक पे वो जो फंक्शन को कॉल कैसे करना है वो मैं आपको बता दूंगा, लेकिन आप ये फिलहाल ये समझो कि प्लस पे क्लिक करके मुझे इंक्रीमेंट करवाना है। एंड वो इंक्रीमेंट मैंने ऑलरेडी you know हमारे एक्शन में मैंने इस तरीके से मेंशन कर दिया है कि क्या है वो इंक्रीमेंट, ठीक है। तो ये इंक्रीमेंट को मैं कॉपी कर लेता हूँ, इसका टाइप मैं यहाँ पे चलता हूँ केस अगर मेरा रहा इंक्रीमेंट, ठीक है, एक्शन डॉट टाइप अगर रहा मेरा इंक्रीमेंट, तो मैं गाइस यहाँ पे सिंपली चल के लिख दूंगा रिटर्न, जहाँ पे मेरा ये जो इनिशियल स्टेट है plus zero, sorry not zero one. तो जब जब वो उस पर क्लिक करेगा मेरा जो भी इनिशियल स्टेट होगा उसमें मैं प्लस वन करता जाऊंगा। अगेन इस केस को मैं कॉपी करूंगा, पेस्ट, इंस्टेड ऑफ इंक्रीमेंट मुझे अब ये वाला जो टाइप है, ये वाला जो एक्शन, इसको मुझे यहाँ पे डिफाइन करना है, how to do, किस तरीके से करना है। ऑब्वियसली खाली मुझे एक माइनस करना है। This is it. And सिर्फ इतना नहीं, एक डिफॉल्ट केस भी हमारे पास होता है, ठीक है, डिफॉल्ट, एंड यहाँ पे मुझे सिंपली रिटर्न कर देना है मेरे स्टेट को और कुछ नहीं, सिंपल। This is it, मेरा काम कंप्लीट, स्टेट की स्पेलिंग सही, this is it, इतना मेरा काम हो चुका है। अभी ये जो रिड्यूसर है ये मुझे यूज़ करना है, हम इसको बहुत जगह यूज़ कर सकते हैं, राइट, रीयूजेबल, जैसे कि देखा था हमने, एक्सपोर्ट डिफॉल्ट एंड then आपका ये जो चेंज the number जो है ये, एंड मेरा काम हो गया। चलो ठीक है, हमने हमारे रिड्यूसर की मदद से ये जो एक्शन है इंक्रीमेंट एंड then decrement कैसे परफॉर्म करना वो हमने सब लिख दी है। सो now guys ये जो चेंज the number है आप इसको directly you know store create करके वहाँ पे स्टोर कर सकते हो, लेकिन मैं वो नहीं करूँगा, वो इसलिए क्योंकि फिलहाल तो मैंने एक ही रिड्यूसर क्रिएट किया, मे भी हो सकता है कल के दिन आप मल्टीपल रिड्यूसर क्रिएट करोगे, तो हम डायरेक्टली वो सब तो एक ही बार में वहाँ पे ऐड नहीं कर सकते, क्योंकि we only need one root user, जो मैंने आपको बताया था, याद है अगर आपको याद होगा तो, सिर्फ एक रूट रिड्यूसर स्टोर को लगता है, मैंने ऑलरेडी आपको बताया था ये। That's why मैंने index dot J S file create किया हुआ है रिड्यूसर के अंदर, ताकि आप जितने भी रिड्यूसर आपको क्रिएट करना करो, लेकिन इंडेक्स के अंदर जाके सिर्फ एक ही आपका मेन रिड्यूसर रहेगा जिसके अंदर सारे रिड्यूसर होंगे, एंड वो जो मेन रिड्यूसर होगा रूट रिड्यूसर, उसको हम स्टोर में पास कर देंगे। तो सबसे पहले देखो मैं वन बाय वन करके मेरे जितने भी रिड्यूसर रहेंगे उसको मैं इंपोर्ट करूंगा। फिलहाल एक ही है, लेकिन आप समझो आपके जितने भी रहा होगा तो वन बाय वन आपको इस तरीके से उसको करना होगा गाइस। ऑल राइट, कहाँ चला गया वो, यहाँ पे इस जगह पे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ इस तरीके से, चेंज the number from कहाँ से, फ्रॉम ऑब्वियसली यार मेरे अप एंड डाउन से, this is it, ठीक है। इतना मेरा काम हो गया। नाउ मल्टीपल रिड्यूसर्स है उनको एक साथ रखने के लिए we need something, so we need to combine them, ठीक है। तो वहीं पे गाइस आपका रिडक्स काम आता है। सो इंपोर्ट इस तरीके से देखो ये ऑब्जेक्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है because reducer is your object, ठीक है। सो कंबाइन फ्रॉम आपको सिंपली यहाँ पे चलना है and then Redux, this is it, आपका ये काम हो गया। अब बहुत ज़्यादा सिंपल है, कॉन्स्ट आपका मेन रिड्यूसर, ठीक है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ इस तरीके से रूट रिड्यूसर, चाहो तो आप कैसे भी लिख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। रूट रिड्यूसर, रिड्यूसर एक ही लिखा तो काफ़ी है। एंड then अब ये जो कंबाइंड रिड्यूसर है इसको मैं लिखना है, ठीक है, आपका ये अगेन ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो इस तरीके से this is it. And यहाँ पे वन बाय वन आप वो लिख सकते हो, चेंज the number, ये आपका पहला रिड्यूसर, ठीक है। कल के दिन सपोज बटन क्लिक किया तो आपको बैकग्राउंड चेंज करना है तो चेंज the background, तो आप उसका भी तो कोड लिखोगे ना, बैकग्राउंड चेंज कर बोल के <laughs> you know उसका भी कुछ कोड लिखोगे, तो आप इस तरीके से वन बाय वन यहाँ पे उसको ऐड करा सकते हो अपने रिड्यूसर को। एंड अब ये जो रूट रिड्यूसर है ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसको मैं हटा देता हूँ, खाली ऐसे दिखाने के लिए था आपके लिए। बेसिकली आप ये कुछ इस तरीके से होता है, ये change the number key and value, आपको मालूम है आपका जो ऑब्जेक्ट है वो क्या होता है, की वैल्यू पेयर होता है। तो फिलहाल आप एज it is लिख सकते हो, this is it. अब मुझे इसको एक्सपोर्ट करना पड़ेगा, एक्सपोर्ट डिफॉल्ट आपका ये जो रूट रिड्यूसर है, this is it. अब मैंने चलना है स्टोर डॉट जेएस के अंदर, मैंने एक्शन की मदद से बता दिया कि क्या क्या एक्शन होने वाला है, रिड्यूसर की मदद से मैंने ये बता दिया कि उस एक्शन को परफॉर्म कैसे करना है। अब हमारा ये जो रिड्यूसर है, we have a current state and then we have our updated state, ठीक है। तो मेरा ये जो एक्शन है, मेरा ये जो रिड्यूसर है एंड मेरा ये जो कंप्लीट स्टेट है, ये जो रूट रिड्यूसर, इसको अब मुझे स्टोर पे ऐड करना है क्योंकि इसी में ही मेरा सब कुछ होता है, ठीक है। तो देखो मैं चलता हूँ यहाँ पे इंपोर्ट, सिंपल स्पेलिंग से लिखना है इंपोर्ट रिड्यूसर फ्रॉम कहाँ से, मैं चलता हूँ इस तरीके से and that will be from my reducer forward slash index, this is it, ठीक है। एंड उससे पहले आप एक चीज़ करो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, that is हमें अब एक स्टोर क्रिएट करना है एंड उसके अंदर ये रूट रिड्यूसर को हमें स्टोर करके रखना है। सो इंपोर्ट, मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि हम किस तरीके से स्टोर को क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। सो उसके लिए गाइस हमें यहाँ पे चलना पड़ेगा क्रिएट स्टोर सिंपली आपका रिडक्स, this is it. इतना ज़्यादा सिंपल, मैं यहाँ पे चलता हूँ गाइस, अब तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, ठीक है, इतना कुछ है नहीं अभी हाई फाई। कॉन्स्ट स्टोर आपको लिख देना है डॉट एंड then आपको लिखना पड़ेगा create store, all right sorry not dot, you know आपका ये मेन स्टोर, देखो इस तरीके से आपका स्टोर क्रिएट होता है। क्रिएट स्टोर के अंदर चल के ये जो आपका रूट रिड्यूसर है इसको copy and then paste, this is it. ये जो आपका रूट रिड्यूसर है इसके अंदर आपके एप्लीकेशन का सारे स्टेट है, उसको मैंने सिंपली क्रिएट स्टोर के अंदर ऐड कर दिया है। अब ये आपका ग्लोबल सेंट्रलाइज स्टेट है, इस स्टोर को जो भी कॉल करेगा डेटा उसको इजीली प्राप्त हो जाएगा। बस इतना ही है आपका रिडक्स, मैंने आपको बता दिया। तो गाइस अब मुझे क्या करना है, इस स्टोर को अपने मेन एप्लीकेशन पे भी तो ऐड करना पड़ेगा, इंपोर्ट करना पड़ेगा, ताकि छोटे छोटे कंपोनेंट या जितने भी कंपोनेंट्स हो वो इनको यूज़ कर सके, ठीक है। तो अब मुझे इसको भी एक्सपोर्ट करना पड़ेगा। So export default and then store, simple, this is it.
मेरा काम हो गया। स्टोर को अब मैं हटा देता हूँ, ठीक है, अप एंड डाउन इसको मैं हटा देता हूँ। मेरा ये क्या है, index dot J S reducer, इसको हटा देता हूँ। एक्शन को मैं हटा देता हूँ, ठीक है। अभी हम कहाँ आ गए, थोड़ा सा कम जूम करता हूँ। देखो अब मैं वापस अपने ऐप डॉट जे एस के अंदर हूँ, लेकिन इसको भी मुझे कुछ नहीं करना है। मुझे अब simply index dot J S के अंदर चलना पड़ेगा। यहाँ पे चल के गाइस अब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, that is वो जो स्टोर है उसको मुझे इंपोर्ट करना है। Import store from, from spelling एकदम सही लिखना है, ठीक है। यहाँ पे मैं चलता हूँ डॉट फॉरवर्ड स्लैश, कहाँ पे ये मेरा स्टोर, this is it, मेरा काम कंप्लीट हो गया है। अभी फिलहाल मैं एक चीज़ कर सकता हूँ, आप लोगों को ये दिखा सकता हूँ कि मेरे इस एप्लीकेशन के अंदर रिडक्स का स्टेट है या नहीं। तो उसके लिए हम क्या करना है, देखो गाइस उसके लिए बहुत ज़्यादा सिंपल है, that is एक second, store dot we have a subscribe करके एक मेथड मैंने आपको दिखाया था, you know subscribe simple. And ये क्या करता है basically it's called a change listener, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ सब्सक्राइब एंड इसके अंदर मैं फैट एरो फंक्शन चिपका देता हूँ सिंपली। एंड यहाँ पे मैं कंसोल डॉट लॉग करके अब आपको दिखाना चाहूँगा स्टोर एक और फंक्शन है that is get state, ठीक है। मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था ये सारी चीज़ें, you know. मैं यहाँ पे चलता हूँ control S this is it. अभी मैं क्या करता हूँ, इसको रन करता हूँ, कुछ एरर है नहीं, कुछ भी कहीं एरर नहीं है। ऑल राइट, I think हाँ चलो गाइस सब कुछ परफेक्ट है ये, ठीक है। यहाँ से मैं हटा देता हूँ कंट्रोल एस सेव। मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसको एक बार मैं रिफ्रेश करता हूँ, इंस्पेक्ट। अब आप देखोगे कंसोल पे गाइस मुझे इतना कुछ दिखाई दे रहा है and value prop to of form field without an on change handler. Okay, ये जो एक पोर्शन है ये मैं अभी चेंज करता हूँ एंड then ये क्लास, चलो ठीक है। ये देखने से पहले गाइस हम एटलीस्ट एरर ठीक कर लेते हैं, ठीक है। We all know कि हमें क्लास यूज नहीं करना, we need to use a class name, चलो ठीक है। एंड ये जो वैल्यू है फिलहाल इस वैल्यू को मैं हटा देता हूँ, इस फिलहाल वैल्यू को मैं हटा देता हूँ, मुझे इससे कोई मतलब ही नहीं है, तो यहाँ पे फिलहाल कुछ दिखेगा नहीं। And store webpack imported default subscribe is not a function. Alright, मैंने शायद स्पेलिंग रॉन्ग लिखी है, subscribe C R I V A, that's why आपको वो कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। And this is perfect. Href attribute एक और चीज़ है, that is href attribute, फिलहाल उसके हमें कोई नीड नहीं है यहाँ पे। ऑलराइट गाइस, तो अब मैं इस पर क्लिक करूंगा एंड आप देख सकते हो कि कुछ हो नहीं रहा है। मेरे पास ऑलरेडी रिडक्स का भी डेव टूल्स है एंड ये सिक्सटी क्यों दिखा रहा है, I think guys इस <laughs> ऑल राइट मेरे प्रीवियस वाले का सिक्सटी दिखा रहा है। तो एक काम करता हूँ गाइस, ये जो मेरा डेटा है इसको मैं हटा देता हूँ क्योंकि अब मुझे इसकी कोई नीड नहीं है। अब आप देख सकते हो कि रिडक्स डेव टूल पे जब मैं गया तो बता रहा है नो स्टोर फाउंड, ठीक है। ये किस लिए अब मैं अभी आपको बताता हूँ। देखो जैसे मैं you know जब भी रिएक्ट का कुछ भी क्रिएट करता हूँ तो we have a component जहाँ पे मैं देख सकता हूँ कि मेरे ऐप के अंदर क्या स्टेट है क्या नहीं है। उसी तरीके से जब आप रिडक्स पे यूज़ करते हो तो we have a Redux का डेव टूल्स, ठीक है। उसको इंस्टॉल करने के लिए we need, देखो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ Redux dev tools simple.
यहाँ पे आप ये देखो, ये जो दिखाई दे रहा है इसको मैं इस तरीके से क्लिक, एंड don't worry, इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। मैंने तो ऑलरेडी इंस्टॉल कर लिया, that's why remove from Chrome दिखाई दे रहा है, आपको सिंपली इसको इंस्टॉल कर लेना है। एंड the moment आप इंस्टॉल कर लोगे तो ये गिटहब का एक लिंक है, उस पर भी आपको चलना होगा, ठीक है। अगेन इसका लिंक मैं प्रोवाइड करा दूंगा। थोड़ा नीचे आओ, ब्राउजर एक्सटेंशन, क्योंकि हमारा ब्राउजर है ना ये, तो वहाँ पे आपको इसको किस तरीके से चलाना है वो यहाँ पे बताया बहुत अच्छे तरीके से। ये देखो, आप जब स्टोर क्रिएट करते हो, कॉन्स्ट स्टोर क्रिएट स्टोर आपका जो रिड्यूसर है, उसके बाद आपको ये एक पीस ऑफ कोड है उसको कॉपी करना है, ठीक है। हमारा जो एप्लीकेशन है वहाँ पे मैं चलता हूँ, इस जगह पे हमारा ये जो भी है स्टोर, ये जो रूट रिड्यूसर है, कॉमा एंड then paste. अब ये जब आप लिख देते हो तो गाइस अब बहुत इजीली रिडक्स का हमारा जो डेव टूल्स है वो हमारे इस एप्लीकेशन को चेक करेगा, क्या स्टोर है, स्टेट क्या है, क्या नहीं है, सब कुछ, ठीक है। I think इतना ही करना है, ज़्यादा कुछ है नहीं। अब वंस जब आपने इसको इंस्टॉल कर लिया, ये पीस ऑफ कोड को आपने अपना you know Redux store के अंदर सिंपली ऐड कर दी है, तो राइट, तो आपको सिंपली गाइस आप जब इस तरीके से जाओगे तो आपको रिडक्स मिल जाएगा। एंड अब आप देख सकते हो अभी भी नो स्टोर फाउंड बता रहा है, इसको हम एक और बार रिफ्रेश करेंगे तो बूम गाइस सी, अब आप देख सकते हो कितना ऑसम दिखाई दे रहा है ये, है कि नहीं। जहाँ पे we have our action, ठीक है, we have our state and boom we have our state that is change the number, क्योंकि मैंने उसको यहाँ पे इंक्लूड कर दिया था रूट रिड्यूसर के अंदर। एंड अगर मैं आपको चलता हूँ reducer up and down change the number, फिलहाल उसकी जो इनिशियल डेटा है that is zero. अगर मैं इसको कर दूंगा दस, कंट्रोल एस से, फिलहाल अभी ऑन the spot तो दिखेगा नहीं, बट स्टार्ट पे जा I mean state पे जाऊंगा and I have the value ten as my initial data. तो इस तरीके से गाइस आपका देखो ऑसम चार्ट पे क्लिक करता हूँ तो मेरा स्टेट के अंदर एक और हमारा स्टेट है that is change the number and this is my global state, आप कह सकते हो। चेंज the number में फिलहाल दस की वैल्यू है। रॉ आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है, ट्री है, we have a action chart raw, देखो कितना ऑसम दिखाई दे रहा है ये, है कि स्टेट एंड then मेरा टाइप जो भी होगा, टाइप आपको पता क्या होने वाला है। तो गाइस ये आपका रिडक्स बहुत हेल्प करता है। आप चाहो तो वीडियो को यहाँ पे चला भी सकते हो, अभी आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन ये आप जरूर इंस्टॉल कर लीजिएगा, ठीक है। ट्रेस, डिफरेंस, टेस्ट, जो कुछ भी सब कुछ यहाँ पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब मुझे क्या करना है देखो गाइस, अब एक चीज़ मुझे ये चाहिए था कि यहाँ पे डेटा, ठीक है, वो मैंने हटा दिया था, तो मैं यहाँ पे चल के वैल्यू को जीरो रख देता हूँ। सबसे पहले देखो हमने एक्शन की मदद से क्या करना है वो तो बता दिया, रिड्यूसर की मदद से कैसे करना है वो भी बता दिया, एंड जो भी हमारा करंट स्टेट या जो अपडेटेड था वो स्टोर पे ऐड भी कर दिया, and index dot J S के अंदर जाके मैंने उसको गेट भी कर ली। अब सिर्फ इतना लिखने से नहीं होगा, राइट, क्योंकि मेरे ऐप के अंदर मल्टीपल फाइल्स हो सकते हैं, मल्टीपल कंपोनेंट्स हो सकते हैं। तो मेरा ये जो ऐप है इस पे अगेन रिएक्ट हुक्स में हमने ऑलरेडी समझा था एंड मैंने आपको दिखाया भी था हमारे इस पी पी टी में, अगर आपको याद होगा गाइस, इस जगह पे you know मैंने आपको दिखा दिया था कि we have a provider and then consumer. तो रिडक्स हुक भी सेम वही है, लेकिन इंस्टेड ऑफ कंज्यूमर यहाँ पे यूज सेलेक्टर है, ठीक है, बाकी सब सेम है। तो अब मुझे यहाँ पे भी वही करना पड़ेगा। That's why मैंने आपको बोला अगर आपको लगता है रिएक्ट हुक्स आपके लिए बेस्ट है तो आप इसको यूज़ कीजिए, रिडक्स को यूज़ मत करो। बट रिडक्स आपका काम आता है एकदम बड़े एप्लीकेशन के लिए, एल्स इसमें आप बहुत ईजिली रिएक्ट हुक्स का यूज़ कर सकते थे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ, देखो अब मुझे क्या करना है। अब बहुत ज़्यादा सिंपल है, मुझे यहाँ पे चलना है। अब मुझे वो प्रोवाइडर लगेगा ताकि अपना ये जो ऐप है, मेरा जो मेन ऐप है, यहाँ पे उस प्रोवाइडर की मदद से मेरा ये जो सेंट्रलाइज्ड जो मेरा स्टोर है वो सबको मैं प्रोवाइड करवाना चाहूँगा, ठीक है। सो इम्पोर्ट आपको गाइस सिंपली लिखना होगा प्रोवाइडर। यहाँ पे मैं चलता हूँ प्रो एंड पी कैपिटल होगा, इतना याद रखना है, प्रोवाइडर, ठीक है। प्रोवाइडर्स नहीं सिर्फ प्रोवाइडर, फ्रॉम आपका कहाँ से, रिएक्ट रिडक्स। अब मैं अपने रिडक्स को रिएक्ट से कनेक्ट करने जा रहा हूँ, सिंपल। तो मैं इसके नीचे चलता हूँ सिंपली इस तरीके से providers, provider and this is it. एक सेकेंड इसको क्लोज कर देता हूँ, ठीक है। इसको अब मैं कर लेता हूँ कॉपी, यहाँ से इसको हटा देता हूँ, थोड़ा सा वेट लग रहा होगा वो, एंड यहाँ पे मैं इस तरीके से रख देता हूँ, ठीक है। ऑल राइट, इसको भी मुझे डिलीट करना पड़ेगा एंड this is it. अब मेरा ये जो मेन ऐप कंपोनेंट है वो प्रोवाइडर के अंदर आ चुका है, राइट। प्रोवाइडर के अंदर we have, यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हो। अब मुझे एज ए प्रॉप्स इसके अंदर पास करना है, तो सेम जो गाइस हमारे रिएक्ट हुक्स में था, यहाँ पे भी सेम अब मैं प्रोवाइडर की मदद से प्रॉप्स पास कर सकता हूँ। जहाँ पे इस स्टोर के अंदर मैं ये हमारा जो स्टोर है उसको copy and then paste, this is it. अब हमारा ये जो ऐप है, मेन तो यही है ना, ऐप के अंदर ही तो सब कुछ होता है, याद है आपको। हमारा ये जो ऐप है, ऐप के अंदर ही सब कुछ है। ऐप को ही वंस मैंने डेटा प्रोवाइड करवा दिया तो अब चाहे जो भी कंपोनेंट हो, चाहे इस कंपोनेंट हो या ये कंपोनेंट हो या ये या ये, वो इस स्टोर को गेट कर सकता है। वो गेट कैसे करेगा, वो देखो, मैंने मेरा जो मेन ऐप है उसको मैंने ये सेंट्रलाइज डेटा प्रोवाइड करवा दिया, सिंपल मैंने प्रोवाइड करवा दिया। अब मुझे सिर्फ चाहिए तो ये कि हमारे ये जो इंडिविजुअल कंपोनेंट वो इस स्टोर की मदद से डेटा को गेट कैसे करेंगे या इसको कॉल कैसे करेंगे, अब मुझे वो चाहिए, ठीक है। देखो बहुत ज़्यादा सिंपल है, कॉल भी कैसे ही करेंगे गाइस, कॉल करने के लिए दो ही है, या तो प्लस बटन को क्लिक करेंगे या तो माइनस को क्लिक करेंगे, ठीक है। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, अब मुझे चलना कहाँ है, देखो मुझे चलना होगा मेरा मेन ऐप डॉट जे एस, ठीक है। यहाँ पे ध्यान से देखना, सबसे पहले तो मुझे कि मेरा जो करंट स्टेट है, मेरा जो इनिशियल स्टेट है, ठीक है, वो मुझे चाहिए ना, ताकि मैं वो जो जीरो जहाँ है वहाँ पे उसको मैं ऐड कर सकूँ। फिलहाल मुझे एरर क्या आ रहा है, like we have a provider. Alright guys, ये तो आपको याद है मैंने इसको डिलीट ऑलरेडी कर ही चुका था, तो एक बार रिफ्रेश करना मात्र है। तो ये जो जीरो दिखाई दे रहा है यहाँ पे मुझे मेरा करंट स्टेट चाहिए इस जगह पे, तो मैं कैसे करूँगा, देखो ये बहुत ज़्यादा सिंपल है। लाइक मैंने आपको ऑलरेडी बताया था रिएक्ट हुक्स में हमारे पास कंज्यूमर है, कंज्यूमर से बेटर ऑप्शन एक और अपडेट आया था हुक्स का, that is your use context. अब रिडक्स में we have a use selector, ठीक है। तो देखिए गाइस ये जो यूज सेलेक्टर है वो आपका किस तरीके से काम कर रहा होता है, एंड I think अब आपको धीरे धीरे सब कुछ पता चल रहा होगा, क्योंकि मैं सिर्फ रिडक्स है तो रिडक्स नहीं बता रहा हूँ, मैं उसको कंपेयर भी कर रहा हूँ कि ऐसा रिएक्ट में पहले था, हुक्स में ऐसा था बोल के, ठीक है। क्योंकि गाइस तभी तो आप कंपेयर कर पाओगे ना कि मुझे हुक्स यूज़ करना है या रिडक्स यूज़ करना है, वो टोटली आपके ऊपर है। मैं सिंपली यहाँ पे चलता हूँ इसके अंदर, ठीक है, यहाँ पे इस तरीके से यूज़ सेलेक्टर मुझे लगेगा, एक सेकंड पूरा का पूरा उठ के आ जाता है। फिर यूज़ सेलेक्टर लिख देता हूँ कॉमा, एंड मुझे यूज़ डिस्पैच भी लगने वाला है, ठीक है। तो फिलहाल मैं सिर्फ लिख के रख देता हूँ I use dispatch, ये क्या है अभी आपको पता चल जाएगा, लेकिन यूज़ सेलेक्टर तो आपको पता चल गया होगा क्यों यूज़ कर रहा हूँ मैं, ठीक है। रिएक्ट रिडक्स, चलो this is it, इतना मेरा काम हो गया है। अभी यूज़ सेलेक्टर की मदद से मैं यहाँ पे चलूँगा, ठीक, रिटर्न के ऊपर, हाँ रिटर्न के ऊपर मैं क्या करता हूँ, देखो इस तरीके से कॉन्स्ट my state लिख देता हूँ, ऐसा कुछ भी लिख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। एंड यूज़ सेलेक्टर, देखो अब इस तरीके से जाऊँगा, यूज़ सेलेक्टर, हाँ यूज़ सेलेक्टर लिख देता हूँ, बहुत ज़्यादा सिंपल है, ठीक है। एंड अब इसका जो पैरेंथेसिस है उसके अंदर guys basically fat arrow function चलता है, जहाँ पे अब यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है, क्योंकि ये तो आर्गूमेंट होगा ना। तो यही सेम स्टेट जो है, स्टेट के अंदर we have one property and that is, अब मैं वो जो रिड्यूसर है उसको कॉल कर सकता हूँ, क्योंकि मैंने स्टोर की मदद से मैंने वो रूट रिड्यूसर को पास कर दिया था एंड उस रूट रिड्यूसर के अंदर मैंने चेंज the number ये जो है उसको मैंने क्या किया था, पास किया हुआ है, ठीक है। तो ये जो चेंज the number है इसको मैं कॉपी करूंगा एंड मेरा जो ऐप डॉट जेएस है यहाँ पे मैं पास कर दूंगा। तो ये जो मेरा चेंज the number जो है इसका जो इनिशियल स्टेट है वो मुझे अब मिल जाएगा बहुत ईजिली, ठीक है। तो मैं एज it is रख देता हूँ, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, this is it, इतना ही करना था, ज़्यादा कुछ है नहीं है। एंड बस गाइस यही है। जब आप प्रोवाइडर की मदद से हमारा जो मेन ऐप को डेटा प्रोवाइड करवा देते हो, स्टोर प्रोवाइड करवा देते हो, तो छोटे छोटे जो कंपोनेंट है दूसरे दूसरे वो बहुत easily with the help of use selector you know उस डेटा को गेट कर सकते हैं, ठीक है। तो अब ये जो माई स्टेट है, ये जो मेरी वैल्यू जीरो जो लिखी हुई है उसकी मदद से मैं यहाँ पे चिपका दूंगा माई स्टेट। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, ऑल राइट मुझे दस क्यों दिखाई दे रहा है ये, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, मैंने दस लिखा है क्या guys initial, all right actually मैंने दस लिखा हुआ है, फिलहाल के लिए मैं जीरो कर देता हूँ, कंट्रोल एस सेव एंड मैं यहाँ पे चलता हूँ। ऑल राइट वैसे तो रिफ्रेश करने की नीड नहीं पड़ती, लेकिन ये जीरो आ गया, लेकिन एटलीस्ट अब आपको पता चल चुका है कि मैंने स्टोर से डेटा को गेट कर लिया बहुत ईजिली, ठीक है। एंड इस तरीके से हम डेटा को गेट करते हैं। अब मुझे क्या चाहिए, जब मैं इस प्लस बटन पे क्लिक करूँ तो मुझे इसको इंक्रीमेंट करना है, ठीक है। तो अब देखो बहुत ध्यान से देखना, थोड़ा सा जूम कर देता हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है। यहाँ पे मैं चलता हूँ, मैं चाहूँ तो एक तरीके से इस तरीके से भी लिख ही सकता हूँ यहाँ पे चल के। ऑल राइट यहाँ पे देखो ऑन क्लिक, ठीक है। जब भी हम इस पर करेंगे क्लिक तो मुझे क्या करना है गाइस, मुझे एक फंक्शन चलवाना होगा, ठीक है। तो कर्ली ब्रेसेस, क्योंकि javascript के लिए हमें कर्ली ब्रेसेस लिखना ही पड़ेगा। एंड यहाँ पे बेसिकली फैट एरो फंक्शन, ताकि कल के दिन मैं यहाँ पे एक्स्ट्रा वैल्यू पास करवा सकूँ उस फंक्शन के साथ। तो डिस्पैच को मुझे कॉल करना है। अब यहाँ पे मुझे ये जो मेरा एक्शन है, क्योंकि मैंने ऑलरेडी एक्शन तो मेंशन कर ही रखा है, that is इधर इंक्रीमेंट या तो डिक्रीमेंट। तो इंक्रीमेंट करने के लिए मेरे को ये वाली जो फंक्शन है इसको कॉल करनी पड़ेगी, ठीक है। एंड ये देखो एक्सपोर्ट है, यहाँ पे भी एक्सपोर्ट है। तो पहले मैं इनको क्या कर लेता हूँ, यूज़ करने के लिए मुझे इनको करना पड़ेगा यहाँ पे इम्पोर्ट। तो मैं चलता हूँ इस जगह पे, इंपोर्ट पोर्ट इस तरीके से डायरेक्टली मैं इंक्रीमेंट नंबर एंड अगेन इसको चलता हूँ कॉपी करके, ये जो मेरा एक और फंक्शन है कॉपी करता हूँ, पेस्ट डिक्रीमेंट नंबर फ्रॉम कहाँ से, फ्रॉम फॉरवर्ड स्लैश मेरा एक्शन फॉरवर्ड स्लैश मेरा इंडेक्स। This is it, मेरा काम हो गया। अब ये जो इंक्रीमेंट नंबर है इसको मैं बहुत ईजिली यूज़ कर सकता हूँ। अब बस मुझे इस फंक्शन को कॉल करना है, लेकिन मैं डायरेक्टली यहाँ पे इंक्रीमेंट नंबर और इस तरीके से मैं कॉल नहीं कर सकता, ठीक है। अगर मैं इस तरीके से कर भी दूँ तो देखो गाइस कुछ नहीं होने वाला है, मुझे शायद यहाँ पे कहीं तो भी एरर आ, आ चुका होगा, नहीं एरर भी नहीं आ रहा है, लेकिन ये काम नहीं करता, ठीक है। अगर मैं एज it is रख दूँ तो भी गाइस कुछ काम कर नहीं रहा है ये, ठीक है। Is define but never use. अब कैसे हो इस फंक्शन को मैं कॉल कैसे करूँ, क्योंकि एक्शन वाला ये जो फंक्शन है मैं कॉल कैसे करूँगा। So for that we have a dispatch. Dispatch action को ट्रिगर करता है, ठीक है। एंड इन Redux के फॉर्म में बोलूँ तो खाली वो एक्शन को कॉल करके बताता है कि हाँ मुझे अब ये चाहिए, फिर एक्शन रिड्यूसर के पास चला जाएगा, ठीक है। तो अब वो डिस्पैच को मैं कैसे यूज़ कर सकता हूँ, with the help of use dispatch hook, जो कि रिएक्ट Redux हमें प्रोवाइड करवाता है। अगर इसके नीचे मुझे चलना है, मैं यहाँ पे कॉन्स्ट डिस्पैच लिख रहा हूँ इस तरीके से, simple will be equal to मेरा, एक सेकेंड ये नहीं, मेरा ये जो यूज डिस्पैच है copy and then paste and this is it. Use dispatch के फंक्शन की मदद से इसको मैंने गेट कर ली। डिस्पैच, मैं यहाँ पे चलूँगा मेरा डिस्पैच एंड ये जो मेरा इंक्रीमेंट नंबर है उसको मैं इसके पैरेंथेसिस के अंदर ऐड कर दूंगा। This is it. And ये जो है वो मेरा एक फंक्शन है, तो अब मैं इस तरीके से इसको कॉल करूंगा। तो सिंपली कंट्रोल एस सेव, मैं यहाँ पे चलता हूँ, क्लिक करता हूँ, बूम गाइस, सी ये देखो मेरा काम हो गया कितने ईजिली। अब उसी तरीके से मुझे माइनस के लिए चाहिए, तो गाइस वंस अगेन मैं यहाँ पे चलता हूँ, देखो जब भी मैं करूँगा ये माइनस वाले पे क्लिक, ठीक है, तो गाइस कर्ली ब्रेसेस, then यहाँ पे मुझे चलना है मेरा fat arrow function and action को कॉल करने के लिए we need something and that is your dispatch, ठीक है, जो कि ऑलरेडी हमें रिएक्ट Redux प्रोवाइड करवाता है। Redux के अंदर जाके आपको वो जो फंक्शन है, जो भी आपको एक्शन परफॉर्म करवाना है वो लगेगा, तो डिक्रीमेंट काउंटर एंड उसको आप इस तरीके से कॉल कर सकते हो। This is it, इतना ज़्यादा सिंपल है। अब देखो सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस, ये देखो कम होता जा रहा है। सो, कैसा लगा गाइस, ये है ना कितना ज़्यादा सिंपल। I know आपको लगा होगा यार बाप रे ये क्या कुछ कर दिया हमने, क्योंकि यूज स्टेट हुक्स की मदद से मैंने सिर्फ पांच लाइन में ये आपको करके दिखाया था, लेकिन पांच लाइन तो क्या, यहाँ पे मुझे पांच फाइल से भी ज़्यादा फाइल्स लगे होंगे, एक फाइल, दो फाइल, तीन फाइल, चार, पाँच और एक और है वहाँ पे, तो पांच लाइन एंड पांच फाइल। अब आप सोचो, लेकिन इसका बेस्ट पार्ट ये है कि अब मेरे पास मेरा एक सेंट्रलाइज स्टोर है, you know मैंने वो हमारे ऐप को पास कर दिया। अब कल के दिन जिसको भी डेटा चाहिए होगा यार बहुत ईजिली इसको कॉल करेगा, डेटा गेट करेगा एंड जो भी एक्शन परफॉर्म करना होगा, ये ऑलरेडी मैंने आपको बताया था, it's reusable, कोई भी अब उसको यूज़ कर सकता है, ठीक है। So guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही, लेकिन फिर भी मैं वन मोर टाइम में आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि ये किस तरीके से हो रहा है। एंड I hope जो मैंने आपको पी पी टी में समझाया था कि आपका ये एक्शन क्या है, रिड्यूसर क्या है, स्टोर क्या है, आपका क्रिएट स्टोर से क्या होता है, डिस्पैच से क्या होता है, गेट स्टेट से क्या होता है, सब कुछ आपको पता चल गया होगा, ठीक है। लेकिन फिर भी वन मोर टाइम मैं आपको एक्सप्लेन करना चाहूँगा। देखो हमारे एप्लीकेशन क्या था, इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट काउंटर।
प्लस एंड then मुझे माइनस करना है, ठीक है। मतलब बेसिकली फंक्शन अगर इन सिंपल वर्ड बोलूँ तो javascript की दुनिया के लिए मुझे एक प्लस के लिए फंक्शनैलिटी चाहिए थी, मुझे एक माइनस के लिए। रिडक्स या रिएक्ट में आके वो आपका एक्शन कहलाता है, ठीक है। तो गाइस अब हमारा रिडक्स क्या बोलता है, देखो रिडक्स ये बोलता है कि आपके एप्लीकेशन में टोटल कितने एक्शन जो है हमें परफॉर्म करने हैं। तो उसके लिए हम गाइस एक्शन का यूज़ करते हैं, जिसके लिए हमने एक्शन नाम का एक फोल्डर क्रिएट किया है एंड उसके अंदर मैंने बताया कि हमारे इस एप्लीकेशन में सिर्फ मुझे plus and then minus, increment and then decrement चाहिए। तो हमने what to do, अगर कोई प्लस पे क्लिक करके इंक्रीमेंट काउंटर को कॉल करता है, इस फंक्शन को कॉल करता है, तो ये एक्शन परफॉर्म करना है। एंड वंस आपने उसको एक बार डिफाइन कर दिया तो after action we have our reducer. उसको कैसे करना है, तो रिड्यूसर में मैंने आपको बता दिया अगर इंक्रीमेंट होता है तो we have state जो भी होगा प्लस वन कर देना है, डिक्रीमेंट होता है तो स्टेट जो भी होगा माइनस वन कर देना है। एंड then मैंने उसको करवा दिया एक्सपोर्ट, ठीक है। एंड ये आपका रिड्यूसर है एंड इसके अंदर आपका सारा एप्लीकेशन का डेटा होता है, स्टेट होता है, तो उसको मुझे स्टोर पे ऐड करना है। That's why we have our store dot J S. And कल के दिन मल्टीपल रिड्यूसर होंगे ना आपके पास, that's why मैंने आपको combine reducer, all right, actually combine reducer तो यहीं पर ही है, that's why मैंने आप लोगों को कंबाइन रिड्यूसर के अंदर उसको पास करके दिखाया। एंड हमने एक न्यू रिड्यूसर क्रिएट किया जिसका नाम था रूट रिड्यूसर। अब ये जो रूट रिड्यूसर है वो मैंने स्टोर डॉट जे एस के अंदर पास कर दी and with the help of create store मैंने एक न्यू स्टोर क्रिएट किया एंड वहाँ पे मेरा जो कंपोनेंट है, मेरा जो एप्लीकेशन, उसका सारा डेटा पास करवा दिया। तो इस तरीके से गाइस आपका ये सब कुछ हो गया है। एंड now वो डेटा को पास करने के लिए हमें लगता है प्रोवाइडर, that's why हमने प्रोवाइडर यूज़ किया with the help of React Redux, ठीक है। एंड then उसके अंदर हमने एज अ प्रॉप्स वो जो स्टोर है जिसके अंदर सारा हमारे स्टेट है उसको पास कर दी। अब जब सब कुछ ऐप के पास आ चुका है तो कल के दिन गाइस चाहे जो भी ये कंपोनेंट हो, चाहे जो भी कंपोनेंट हो, वो सिंपली अब इसको कॉल करेगा एंड डेटा गेट करेगा। एंड वो कॉल कैसे करेगा एंड डेटा गेट कैसे करेगा मैंने आपको दिखाया with the help of use selector. देखो गाइस स्टेट को गेट कर रहा है बहुत ईजिली। एंड फंक्शन को कॉल करने के लिए, इस एक्शन को ट्रिगर करने के लिए तो we need a dispatch. तो उस डिस्पैच को पाने के लिए भी we need to import use dispatch from React Redux, ठीक है। रिएक्ट रिडक्स की मदद से हमें क्या करना है, सिंपली उस फंक्शन को कॉल करना है जो हमने एक्शन के अंदर डिफाइन कर रखा था। That is simply ये increment number and then decrement number simply हमने कॉल किया एंड हो गया। उसमें हमने ऑलरेडी सब कुछ तो कर ही रखा है रिडक्स में, तो बस इतना ही करना था गाइस। फिर रिड्यूसर की मदद से अगेन वो लूप चलता जाएगा। तो ये होता है आपका रिडक्स, ठीक है। So guys I really hope आपको वीडियो बहुत पसंद आएगा। लेकिन वन मोर थिंग मैं आपको दिखाना चाहूंगा, जैसे स्टार्टिंग में मैंने दिखाया था कि इस पर अगर क्लिक करूँ तो पांच ऐड हो जाना चाहिए एक ही बार में, तो मैं बहुत ईजिली कर सकता हूँ। ये देखो ये मेरा इंक्रीमेंट नंबर है, यहाँ पे मैं पाँच चिपका दूंगा, कंट्रोल एस सेव कर दूंगा, ठीक है, इतना ज़्यादा ईजी। अब देखो जब मैं डिस्पैच पे कॉल करता हूँ, वन मोर टाइम आपके लिए रिवीजन है, तो ये क्या करता है, ये हमारे एक्शन को ट्रिगर करता है, ठीक है। तो मैं एक्शन के पास चलूंगा, इंडेक्स डॉट जे एस, यहाँ पे देखो अब ये जो इंक्रीमेंट है, यहाँ पे सिर्फ इंक्रीमेंट है, एक, एक ही फील्ड है, that is your type, लेकिन वहाँ पे मैंने फाइव ऐड कर दिया, तो मुझे अब एक पैरामीटर यहाँ पे लगेगा, तो मैंने नम नाम का एक पैरामीटर को गेट कर ली। अब ये जो नम है मुझे उसको यहाँ पे डिफाइन करना पड़ेगा, तो मैं पेलोड लिख देता हूँ, चाहे तो आप कुछ भी लिख सकते हो, एंड वो नम मैंने यहाँ पे पास कर दी, this is it. तो नाउ ये जो नम है इसमें मेरे पास एक वैल्यू है that is five, ठीक है, एंड पेलोड के अंदर मैंने उसको पास कर दी की एंड then value. अब जब आप इस तरीके से you know action create कर लेते हो तो उसका कॉल कहाँ जाता है, वो जाता है रिड्यूसर के पास। तो रिड्यूसर अप एंड डाउन में ऑलरेडी हमें मालूम है ये जो मेरा स्टेट है, एंड इंक्रीमेंट के अंदर हमें मालूम है कि हमें एक डेटा मिल रहा है, तो उसको पाने के लिए मैं पता है ये जो मेरा एक्शन है, तो एक्शन मैं लिख लेता हूँ डॉट, वहाँ पे जो भी नाम है इसका, चाहे आप कुछ भी नाम लिख दो, इसका चाहे गाइस आप पेलोड सेलोड थापा कुछ भी लिख दो, इसको कॉपी करके आपको यहाँ पे चिपका देना है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, this is it, इतना ही करना था। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, ये देखो एक बार रिफ्रेश करना पड़ेगा, पाँच दस बीस पंद्रह, I mean sorry पच्चीस तीस, तो है ना कितना ऑसम। क्योंकि मैंने बहुतों को ये देखा कि बहुत सभी लोग सिर्फ पेलोड लिखते हैं एंड they think कि यार मुझे तो पेलोड ही लिखना पड़ेगा। ऐसा कुछ वो नहीं है कि इसके अंदर एक मेथड है यार। आप जब भी you know action dot लिखते हो ना, उसके बाद बेसिकली यहाँ पे आपने जो की है, बेसिकली आपका की है, यहाँ पे अगर आपने थापा भी लिखा होता तो थापा को कॉपी करके आप यहाँ पे चिपका सकते थे इस तरीके से, कंट्रोल एस सेव। लेकिन कन्वेंशन वही है ना, अगर एप्पल को सब एप्पल ही बोल रहे तो आप भी दुकान में जाके एप्पल ही बोलो, ऑरेंज नहीं बोल सकते, वरना आपको ऑरेंज दे देगा एप्पल के बदले। तो कुछ वही है कि सब पेलोड बोलते हैं एंड पेलोड आपको मालूम भी है बेसिकली you know क्या होता है। सो, इसलिए हम यहाँ पे इसको लिखते हैं पेलोड इस तरीके से, लेकिन ज़रूरी नहीं है आप पेलोड लिखो, लेकिन एक कन्वेंशन है तो लिखते आ रहे, लिख देते हैं हम भी इस तरीके से। गाइस अब आप देखोगे तो ये आपका हो जाता है फाइव से इंक्रीमेंट। तो गाइस this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। आप लोगों के लिए एक चैलेंज की जिस तरीके से मैंने इंक्रीमेंट करवाया, मैं चाहूंगा फाइव से इसको डिक्रीमेंट करवाओ और उसका कोड नीचे कमेंट पे जरूर कॉपी पेस्ट करवा देना। सो गाइस आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना। आपका जो इतना डाउट था रिडक्स क्या है, रिडक्स क्या है, तो I hope आपको रिडक्स पता चल गया होगा। मैंने आपको पूरी थ्योरी बताई, आपको पूरा एग्जाम्पल बताया, पूरा प्रैक्टिकल करके दिखाया वन बाय वन। एंड इसका बेस्ट पार्ट है कि गाइस मैंने आपको रिएक्ट हुक्स के साथ भी कंपेयर करके दिखाया। जो रिएक्ट हुक्स है वही आपका रिडक्स है, लेकिन रिडक्स थोड़ा you know heavy project में आप वर्क कर सकते हो एंड थोड़ा बहुत डिफरेंस है। तो मैं बस इतना चाहूंगा गाइस, ये वीडियो देखने के बाद स्टार्टिंग में भी मैंने आपको कहा था ये जो prop drilling, context A P I, use context, इस वीडियो को भी एक बार जरूर चेकआउट कीजिएगा। एंड आप मुझे बताना कि आपको रिडक्स ज़्यादा सिंपल लगा या रिएक्ट हुक्स का जो अपडेटेड यूज कॉन्टेक्स्ट हुक आपका कॉन्टेक्स्ट ए पी आई वो ज़्यादा आपको अच्छा लगा, ठीक है। तो ये टोटली अब आपके ऊपर है। सो गाइस मैं चाहूंगा ये वीडियो अगर आपको पसंद आएगा तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। एंड गाइस मुझे इंस्टाग्राम पे भी जरूर फॉलो कर लीजिएगा, मुझे बहुत ही ज़्यादा खुशी होगी, ज़्यादा नहीं खाली टेन के, ताकि गाइस अपने वीडियोस के लिंक मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे भी शेयर कर सकूँ। एंड मेरे चैनल थापा टेक्निकल को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन, एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। So till then guys, thank you so much, take care.
一江水弯弯。